तो मेरे पलंबर भाई और बैनो आज हम PVC पाइप की सोकेट बनानी सीखेंगे ये तरीका सबसे आसान और सबसे सही तरीका है हीटकन की साहिता से हम पाइप को अच्छे से गरम कर लेंगे ये हमारी 40 कमणी की हीटकन है 2300 रुबे की कई मिस्त्रियों पाइप के अंदर शोल्वेंट लगाकर जलाने के बाद सोकेट बनाते हैं उसे आपका पाइप काला हो जाता है और शोकेट प्रोपर तरीके से वह फिट नहीं हो पाती है तो ये देखिए हमने वो पाइप गरम कर लिया है अब सोल्वेंट आपको उस पाइप या अलबो पर लगाना है जिस पर आपको ये सोकेट वाला पाइप चड़ाना है तो इस पर आपको नहीं लगाना है वरना गरम पर आप लगाएंगे तो ये सक्त हो जाएगा यह देखे तूरंथ आपको गुमा देंगे यह देखे हमारा चट चुका है पाइप और अब इस पाइप के हमोज चोटे वाले पाइप की बना रहे हैं यह देखे गुमा लेंगे तूरंथ इसको आकार देदेंगे सोकेट का और शोलिवेंड लगाएंगे एल्बो पर और पारशे हमारी सोगेट त्यार होती है